हेलो ये नमस्कार दोस्तों मैं हूँ किसंसरो जर आप देखने हमारे यूट्यूब चैनल हिंदी टूटोरिस दोस्तों अगर आपके भी मोबाइल फून के बैटी बहुत ही जल्दी खतम हो जाती है और आप इससे बहुत ही ज़्यादा परिशान हो ना तो आज के वीडियो प बताने वाला हूँ जो बिल्कुल नया है और उस सेटिंग को कर लोगे न तो आपके मोबाइल फून के बैटी इतना ज्यादा चलेगा कि आपको खुद पर भी विस्वास नहीं होगा जहां दोस्तों बार बार चार्ज करने के आपको ज़रूइत नहीं पड़ेगी एक बार चार्ज करोगे दोस्ते तिन दिन तक आसानी से आप यूज कर पाओगे इस सेटिंग को अगर आप अपने मोबाइल फोन में करके अपने मोबाइल फोन को इस्तमाल करोगे न तो यार आपको काफी ज़्यादा फायदा मिलेगा आपके बैटी से चार्ज करने से फुरसक मिल दो यार दोस्तो वीडियो शुरू करने इसपहले ना अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं करा तो यार लाइक कर दो और उसके नीचे जो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देख रहे ना आपको इस पर क्लिक कर देना है इस पर आप क्लिक कर दोगे तो यहां पर कमेंट सेक्शन में आपको एक कमेंट कर देना है यहां पर आप कमेंट कर सकते हो नाइस ऑसम या फिर जो भी आप कमेंट करना चाहते हो जो आपका दिल करता है यहां पर आपको कमेंट कर देना है तो दूस्तों सारे के साथ सेटेंस करने के लिए आपको अपने मोबाइ में आपको setting मिल जाएगा सबसे पहले आपको नीचे आना है यहां पे आपको चाह呢 information में यहां पर आऊपको एक option दिखाई जैता है जो है build number का यहां पर आप जैसा करना वहां किदेख सकते हो आपको इस पर Is एक ऌरफ्टिक करना है ताकि आपका developer option on हो जाए तो मेरा developer option on है तो यहाँ पे बोला है no need तो मैं यहाँ से बैक आता हूँ और जब आपको उहाँ पे seven time tap कर लोगे तो यहाँ पे आपको नीचे एक और option मिल जाता है जिसका name है developer option आपको इस पे tap कर देना है यहाँ पे आपको एक setting करनी है जहाँ दोस्तों यहाँ पे जब आप आओगे तो यहाँ पे आपको बिल्कुल नीचे आना है नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको एक option मिल जाता है application का यहाँ पे आप जिसका की देख सकते हो application वाले folder में आपको यहाँ पे limit background process पे आपको क्लिक कर देना है इस पे जब आप क्लिक कर दोगे तो यहाँ पे आपको no background process पे क्लिक कर देना है यह setting मैं आपको क्यों करने के लिए बोला हूँ ताकि आपके background में कोई भी process ना चले तो आपके mobile phone के बैटी खतम ही नहीं होगी जहां दोसों क्योंकि जब background में processing चलते रहते हैं internet जो है खतम होता रहता है हर application internet use करते हैं run करते रहते हैं तो background में ही बैटी पूरी के पूरी खतम हो जाती है तो यह setting आपको बिलकुल से बिलकुल कर लेनी है यह बहुत ही फार्देमंद होनी वाला है उसकी बाद आपको यहां से बैक आना है यहां पर आपको कुछ ईसाठििंग करने हैं जहां दोस्तों बहुत ही जद आपका बैटी बचने लगेगा यहां पर आपको जो सेटिंग करनी है वो है सबसे पहले आपको इसे मीड पर कर देना है यहां पर आप जैसे कि देख सकते हो अभी आपकी बैटी एक दिन 12 गंटे चलेगी और जैसे ही आप इसे मीड पर कर दोग यहां पर आपके 8 गंटे का फर्क आपके सामने ही तुरंत हो चुका है इसे मीड पर करते ही इतना करने के बाद आपको यहां पे कुछ नहीं करना है आपको हो में काम करना है जिसको हम नहीं कर सकते है और जिनका उप्लिकेशं ? रहते हैं यहां पर जिनका application कोई ऐसे application होते हैं हमारे mobile phone में बहुत सारे हैं जो इन विल आते हैं जिसको हम delete भी नहीं कर सकते हैं और जिनका कोई काम नहीं होता जैसे कि यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं यह skype हो गया यहां पर बहुत सारे ऐसे folder है यह play music हो गया या फिर बहुत लोग है drive का use नहीं करते बहुत लोग है यह do का use नहीं करते प्ली movie का use नहीं करते ऐसे बहुत सारे application हैं इनको हम delete नहीं कर सकते हैं यह लोग हमारी बैटी फिर भी खाते रहते हैं और delete भी नहीं कर सकते हैं, तो इनको हम क्या काम कर सकते हैं, जैसे कि यह है Skype, Skype हम मेंसे सब लोग तो use नहीं करते होंगे, बहुत ही कम होंगे जो इसको use करते होंगे, तो आपको इसे करना क्या पता है, आपको इस पर tap करके रखना है, और यहाँ पर आपको इसे disable कर देना है, उसके बाद जब आपको इसका इस्तमाल पड़े जब भी आप इसको यूज करना चाहे हो आप सेटिंग में जाके उसे एनेबल करके आप इस्तमाल कर सकते हो जाहां दोस्तो ऐसे ही आपको उन सारे के सारे अप्लिकेशन को खर देना है जिनका आप कोई यूज नहीं करते जिन को पंदरा सो लाइक ठोक दो और नीचे जो रेट कल की सब्सक्राइब बटन दिख रहे है ना उस पर क्लिक करना मत बुलना क्यों कि चैनल पर मैं आपके लिए डेली नहीं वीडियो बनाता हूं यार बहुत मेहनत करता हूं तो लाइक बनता है और यार हो सके तो उसके कंटेना उसको भी बजा दो थैंक्यों दूस्तों